Hello friend, welcome to my lunch cooking blog. तो आज मैं बना रही हूँ चने की दाल की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी।
हाँ भाई अंशी कल बर्थडे थी? हैं गिफ्ट मिला तुम्हें? गिफ्ट मिला तुम्हें?
हाँ मिला।
रिटर्न गिफ्ट मिला?
हाँ मिला।
तुमको मिला रिटर्न गिफ्ट? तुम्हें नहीं मिला? इनको नहीं मिला अभी। इनको मिलेगा इनको मिल गया है। हमारी छुटकी को मिल गया है और हमको मिल गया।
तुम्हारी चाय हो गई हो तो निकलो हम काम करने।
हमको रिटर्न गिफ्ट ये।
अरे गिर जाएगी इसमें ऑयल है।
रिटर्न गिफ्ट। ऑयल है तो क्या हुआ? बोतल तो बोलनी
अरे जाओ यहाँ से। खाने का तेल है इसमें।
<laughs> रिटर्न गिफ्ट दे दो हमारा बोतल।
दोनों जीत गया।
चलो जाओ जाओ हटो नहीं तो बना नहीं पाएँगे।
यहाँ पर पिछली रात में जो सेलिब्रेशन हुआ उसकी बातें हो रही हैं और मैं यहाँ पे चने की दाल धोने जा रही हूँ क्योंकि काफ़ी देर हो गई भीगते हुए इसको। तो अब अच्छे से फूल गई है, ये देख सकते हैं। तो चलिए आज मैं इसको अलग तरीके से बनाऊँगी, बिल्कुल विलेज स्टाइल में जैसे गाँव में बनती है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले चने की दाल को छौंक लगाऊँगी। मैं इसको हल्का सा पकाऊँगी। तो इसके लिए मैंने सरसों का तेल ले लिया है कढ़ाई में और उसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग और इसमें डालेंगे हींग बहुत सारा और डालेंगे थोड़ा सा जीरा। तो इसमें मैंने दो हरी मिर्च काट दी है चने की दाल में ही और ये मैं हींग डाल रही हूँ डेले वाली जो होती है, बहुत टेस्टी भी, महक भी बहुत अच्छा आता है इससे और तबीयत भी, पेट भी सही रहता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है जीरा, काली मिर्च और थोड़ी सी खड़ी धनिया डालूँगी जिसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप सभी को पता है कितना अच्छा टेस्ट आता है खड़ी धनिया का। तो इसमें हल्दी पाउडर डाल करके मैंने डाल दिया है दाल और इसको अच्छे से पकाएँगे। सिम आँच पे हमें इसको थोड़ा सा पकाना है गलने तक और इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फटाफट से इसको हम चला करके ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए बस। इसे पानी ऐड नहीं करेंगे, इसी तरह स्टीम में ये पक जाएगी। इसमें पानी थोड़ा बहुत है और ये देखिए हमारी दो से तीन मिनट हो चुके हैं, दाल हमारी पक चुकी है। तो ये देख सकते हैं दाल पक गई है, गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसको रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने। हल्का गर्म ही पीसेंगे। तो इधर मैं सिल्प अपनी साफ साफ़ ही रखी है तो इसको मैं नीचे रख लेती हूँ क्योंकि ये बहुत भारी है, बहुत ज़्यादा भारी है। इसको उठाना रखना ही बहुत बड़ी बात है। तो उस दिन मैंने खूब रगड़ रगड़ के इसको अच्छे से धुलवाया था और इसके दांत भी अच्छे से बनवाए थे जो आती हैं बनाने वाली। तो अच्छे से अब पिस भी जाएगा। तो इस पर हम हल्की गर्म ही दाल पीसेंगे। तो इस तरह से हम हल्का दरदरा सा एक पेस्ट पेस्ट क्या मतलब हल्का दरदरा सा पीस लेंगे इस तरह से। इसमें थोड़े से काली मिर्च, जीरा और हरी मिर्च भी पड़ी है। तो इस तरह से पीसेंगे उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा हल्के दरदरे से मतलब जो मिर्च होती है ना हरी, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो इस तरह से देखिए हमने इसको पीस लिया है सिल पे। उसमें थोड़ा लाल मिर्च और डाल दिया है मैंने इसमें। अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी दाल पीस गई है, इसकी स्मेल बहुत अच्छी आ रही है इस टाइम पे।
ये देख सकते हैं कितना अच्छा पेस्ट बना हुआ है। इससे आप फले भी बना सकते हैं इस टाइम पे। हम बनाने जा रहे हैं इसके स्पेशल पराठे या पूड़ी बोल दीजिए या बिड़ई बोल दीजिए, हर तरह से मतलब गाँव में तो बिड़ई बोलते हैं इसे। और एक स्पेशल डे होता है जिसमें बिड़ई और आम खाए जाते हैं आम के सीज़न में, जिसको बोलते हैं अगहनी। अगहनी मतलब अगहन का जो पहल आखिरी दिन होता है उस दिन होती है अगहनी। उसमें थोड़ा सा हरे धनिया डाल दिया, मेरे पास हरा धनिया थोड़ा सूख गया था, मैंने इसी तरह कट करके डाल दिया है। और इधर हम बात भी करते जा रहे हैं। बहुत अच्छी स्मेल आ रही है इस टाइम पे। और यहाँ पे मैंने आटा लगा लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी में सरसों का तेल ले लिया है। मैं सरसों के तेल से ही बनाऊँगी और यहाँ पूर्ति आई हैं बताने के लिए कि बंदर आ चुके हैं खाना खाने के लिए।
कह रही हो?
तो अभी तो मैं बनाने स्टार्ट भी नहीं की थी और वो पैर लटका करके खिड़की से बैठे हुए हैं, वेट कर रहे हैं कि जल्दी से बने और मुझे मिले। तो मैं भी आपको उनसे भी मिलाऊँगी। मेरे घर रोज़ का है, रोज़ मेहमान आ जाते हैं। तो यहाँ तो यहाँ पे मैं आटे की पेड़ी बना ली हूँ इस तरह से लोई। इसको हल्का सा बेल लेंगे और मैं चौकोर पराठा बना रही हूँ। बहुत ही अच्छे से स्टफिंग हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है, ना बाहर निकलते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है इसका। इस तरह से हम इसको पैक कर देंगे चौकोर में और थोड़ा सा पलेथन लगाएँगे, आटा लगा करके सूखा इस तरह से बेल लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी स्टफिंग डाली है मैंने। तो ये पहला पराठा मैं बना रही हूँ, उधर वो मांग रहे हैं, महाराज जी बैठे हुए हैं, आए हैं सुबह सुबह, तो मैं फटाफट से बना देती हूँ, दे देती हूँ। तो ये देखिए इतना सारा मैंने दाल भरा है इसमें और चलिए बन गया है, तो चलिए देकर आते हैं।
सो फ्रेंड्स मैंने पहला पराठा बना लिया है। तो चलिए मेरे घर मेहमान आए हैं, पहले मैं उन्हीं को खिलाती हूँ, फिर आप सबको और बच्चों को देती हूँ। दिखाती हूँ। ये कौन पराठा खाएगा?
मैं तो खाऊँगा। मेरे पहले बंदर को दो हाँ, बहुत देर से बहुत देर से ऊ ऊ करा जा रहा है।
वो मांग रहा है, उसको खिला दे। हैं? खिला दे उसको। हाँ तो क्या खाओगे भैया? तुम्हारे लिए बनाया था मैंने पहला पराठा। ये देखिए आए ये खाना है? खाना है? ये आवाज़ किसने लगा रही?
नहीं ऊपर वाले बंदर क्यों कर रहे हैं?
अच्छा खाओगे? हाँ खाओगे? दे।
थाली नहीं।
आवाज़ नहीं करना। तुम खाओगे? हैं?
हाँ पाली।
पराठी है? हाँ अंदर भरा है, माल भरा है अंदर। हाँ अच्छी पकड़ो दोनों हाथ से।
आम बना।
रुक जाओ। तो अभी हम इनको खिलाने जा रहे हैं।
तो वो पराठा लेकर भाग गए हैं और मैं आ गई हूँ दोबारा किचन में। तो मैं अब बच्चों के लिए और लोगों के लिए भी बना लेती हूँ। तो मैं फटाफट सेम प्रोसेस से इस तरह से बंद करके, पैक करके, स्टफिंग भर करके इस तरह से बेल करके पराठे बना लेती हूँ। ये पराठे वाकई बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इसको सॉस से, चिली सॉस से, टमाटो सॉस से या फिर हरी चटनी या मीठी चटनी से भी आप सर्व कर सकते हैं। इसको आप सब्जी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन ये ऐसे भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से देखिए हमने बना लिए हैं, सारे पराठे बना लूँगी मैं। तो सबसे पहले मैं बच्चों को दे दूँ क्योंकि बच्चे वेट कर रहे हैं और आप भी आ जाइए गर्मा गर्म दाल वाले पराठे खाने, बिड़ई खाने। तो कैसी लगी ये रेसिपी प्लीज़ कमेंट करिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब।